तो बात करते हैं prakash steelage लिमिटेड की। जैसा कि आप सभी को इसके नाम से समझ में आ रहा है कि कंपनी स्टील में डिस्कस करती है, काम करती है और इनका पोर्टफोलियो काफ़ी ज़्यादा डिवर्सिफाइड है। स्टील के साथ ये वेल्डिंग रॉड वगैरह और भी काफ़ी चीज़ें बनाती हैं। और स्टॉक का प्राइस है सिर्फ नौ रुपये और क्वार्टर थ्री के रिजल्ट आने वाले हैं और मोस्ट प्रोबेबली चांसेस ये हैं कि इनके रिजल्ट अच्छे आएंगे। आज तकरीबन यहाँ पर पाँच परसेंट की तेज़ी है, पिछले पाँच दिनों में चौबीस परसेंट के रिटर्न, एक मंथ में सिक्सटी सिक्स परसेंट के रिटर्न और छः मंथ में एक सौ दस परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न। अगर बात करें वन ईयर की तो अराउंड एटी सिक्स परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न के साथ स्टॉक ने अच्छे रिटर्न निकाल के दिए हैं। अगर फाइनेंशियल्स की बात करें तो कंपनी का रेवेन्यू 28% इंक्रीज़ हुआ था क्वार्टर टू में, नेट इनकम 58% इंक्रीज़ हुई थी, नेट प्रॉफिट मार्जिन 23% इंक्रीज़ हुआ था। अगर हम ओवरऑल स्टॉक के फंडामेंटल भी देखें तो डिसेंट निकल के आते हैं। मार्केट कैप 164 के राउंड है, स्टॉक पी 6.96 है, यानी कि स्टॉक आपको काफ़ी ज़्यादा सस्ते प्राइस पे मिल रहा है। Return on equity, return on capital employed nil है। तो प्रमोटर होल्डिंग 33% है और उनके इन्होंने अपनी होल्डिंग इंक्रीज़ की है। कंपनी की sales year on year basis पे 74% इंक्रीज़ हुई है और प्रॉफिट कंपनी का नेगेटिव हुआ है, बट ओवरऑल कंपनी अच्छा परफॉर्म कर रही है। अगर मैं इनका प्रॉफिट और ग्रोथ भी देखूं तो पिछले कुछ सालों में कंपनी ने जहां पर 33 करोड़ तक का बिल्कुल लो बनाया, उसके बाद धीरे धीरे कंपनी अब हाई बना रही है और लगातार अच्छा प्रॉफिट निकाल के हमें दिखा रही है। लेकिन कंपनी में कुछ चीज़ें ख़राब भी हो रही हैं कि जो इनकम कई बार निकल के आती है वो निकल के आ रही है अदर इनकम, तो नेट प्रॉफिट तो उनका अच्छा निकल के आ रहा है बट सेल्स कम हो रही हैं। लेकिन सेल्स भी कंपनी की ओवरऑल बुरी नहीं है, ग्रोथ में है। तो ऐसे में हल्का स्टॉक है, पेनी स्टॉक है, तो बड़ा पैसा तो नहीं लगाया जा सकता, बट हल्का फुल्का पैसा लगाया जा सकता है। कंपनी के रिजल्ट अच्छे आ रहे हैं। साथ साथ आपको बता दूं कि यहाँ पर वॉल्यूम भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ता नज़र आ रहा है पिछले कुछ दिनों में। तो एक और चीज़ पे हम आइडिया लगा सकते हैं कि हाँ, अगर वॉल्यूम बढ़ रहा है और प्रमोटर भी अपनी होल्डिंग धीरे धीरे करके बढ़ा रहे हैं तो शायद आने वाले टाइम में एक अच्छी खासी तेज़ी आपको इस स्टॉक में दिखाई दे सकती है। ओवरऑल काफ़ी ज़्यादा अच्छे रिटर्न ये ऑलरेडी निकाल के दे चुका है, लेकिन कंपनी और ज़्यादा अच्छे रिटर्न निकाल के देने की कैपेसिटी रखती है। तो हल्का फुल्का पैसा यहाँ पर लगाया जा सकता है। फिर भी शेयर को लेकर अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो कमेंट कीजिए, हमारी कोशिश होगी कि आपको अच्छी एडवाइस दें। अभी के लिए दोस्तों इतना ही।